देखे आज मैंने भी राजे सबा के भीतर रूल 267 का नोटिस दिया है और उस नोटिस में ये कहा है कि आज की सदन की जो लिस्टेट कारवाई है जो लिस्टेट बिजनस है उसे सस्पेंड किया जाए और आज गहन चर्चा हो मनीपूर के विशेपे मनीपूर हमारे देश का अभीन अंग है हमारा बहुत ही प्यारा राज्य है और उसके अंदर जो दरिंदगी और हैवानियत की घटनाएं सामने आ रही है उससे पूरे हिंदुस्तान का मैं कहूं दिल दहल गया है हमारी सब की कलेक्टिव कॉंशन्स और आत्मा जंजोडी गई है और मैं हाद जोड के विनिती करता हूँ केंदर सरकार से की नींद से जागे और इस विशेपे चर्चा कराए और मैं खास तोर पे केंदर में बैठी सरकार का एक ध्यान अकर्षित करना चाहूंगा मान्ये प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के इस बयान पे जो उन्होंने मनीपूर के संदर्व में 25 परवरी 2017 को दिया था ट्वीट करके उन्होंने खुद कहा था उस समय वहाँ पर कुछ बारदात हुई थी उसके संदर्ब में मानिय प्रधान मंत्री जी ने कहा था तोस वो केनोट एंशोर पीस इन दे स्टेट हैव नो राइट टू गवर्न मनीपूर सेज प्राइम मिनिस्टर ये एक बच के आठ मिनिट दुपहर के समय 25 फरवरी 2017 को मानिय प्रधान मंत्री जी ने खुद ये बात कही थी देशवासियों के सामने रखी मैं इसी प्रधान मंत्री जी के बयान का उन्हें अवाहन देते हुए कहना चाहूँगा कि सदन के भीतर आएं इस पर बयान दे और चर्चा कराएं पुरा देश आज जानना चाहता है कि मनिपूर में हो क्या रहा है मनिपूर जैसे जल रहा है उसके लिए सरकार ने क्या किया क्या कदम उठाएं क्योंकि वहां राज्य में भी भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार है मनिपूर में केंदर में भी बीजेटी की सरकार है की मृत्यू हो गई है जानमाल का नुकसान हुआ है जो बता रहे हैं कि राज्य में आप कुछ बचा ही नहीं उस तिती में भी सरकार कुम करणी नींद सो रही है उनके कान पे जू तक नहीं रहेंगरी और वो बहस कराने से भाग रही है ये बहुत दुख़त है मैं चाहूंग कि आज हम सब का और मेरा भी जो रूल 267 का नोटिस है उसका संग्यान लेते हुए आज से ही मनिपूर पे बहस शुरू हो और मनिपूर में जल्द से जल्द एक डिस्क्रेडिटिट सरकार जो है बीजेपी की राज्य में उसे बर्खास्त किया जाए उन्हें कोई अधिकार अधिकार ने यह सरकार में रहने का और महां पे राश्वतिशासन लगाया जाए आज वाजा है